बॉलिवोट के मश्चूर फैशन डिजाइनर मनीश मलूत राग सरब ने घर पर ग्रेंड पार्टी थो करते नजर आते हैं साथ ही वी टाउन के सितारे समिशिवकत कर अपने लुक से तहल का मचा देते हैं ऐसा ही नजारा बीती राग को भी देखने को मिला जब डिजाइनर के घर के बाहर मनूरंजिन जगत के सितारों का जमावडा लग गया वही इस पार्टी में अर्जुन कपूर की गल्फ्रेंड और एक्ट्रेस मलायका अडोडा पूरी लाइम लाइट लूटने में खाम्याब रही मलायका अडोडा पार्टी में ब्लैक कलर की थाय हाई स्लीट और फ्रंट नेट वाली बॉडिकॉन ड्रेस पहन कर पहुँची जहां उनका लुक और फैशन देखकर हर कोई उनका कायल हो गया नब्बे की दशक की मशूर एक्ट्रेस करिश्मा कपूर भी ब्लैक को और ड्रेस में काफी खुबसूरत दिखी हालां की कोरोना से बचाप के लिए उन्होंने चेहरे पर मास्क पहना हुआ है मलाइका की बहन अम्रीता अडूरा का जलवावी पाटी में बखोवी देखने को मला इस दोरान वो वाइट कलर की ओफ शोल्डर मिनी डिस्वन स्पॉट की गई साउथ इंडेस्ट्री से लेकर बॉलिवुड में अपनी खास पहचान बना चुकी बोल्ड और खुबसूरत अदाकारा पूजा हेग्डे किसी न किसी कारण सुर्खियों में रहती है अभिनीत्री ने काफी कम समय में अपनी एक्टिंग के दम पर कडोडों दर्शकों का गल जीता है मीडिया स्लेवर्स की परवाह करते हैं और उन्हें खुश करने का कोई मौका नहीं छोड़ते कुछ ऐसा ही हुआ जब पूजा हेग्डे मुंबई एर्पोर्ट पर स्पॉट की गई इस दोरान मीडिया की तरप से उन्हें प्री बॉड़िस सर्प्राइज मिला वो इस सर्प्राइज को पाक कर कितिनी ओबर्वेंट हुई इसका तकाजा उनके चहरे पर छाई कुसी से देखा जा सकता है इस दोरान अदाकारा की आउटफिट, स्टाइल एंड कमफर्ट का परफेक्ट कम्बिनेशन देखने को मला कैजूल मेकप और ओपन हेर्स, एक्रिस के लुग को चारचान लगा रहे हैं यह हसीना मीडिया के सामने धडली से पोच देती रही बॉलिवूड एक्टर सल्मान खान की र्यूमर्ट गर्फ्रेंड यूलिया वंदूर को यू तो आपने कमी पप्लिक एपिरियंस में देखा होगा लेकिन वह जब भी लोगों के सामने आती हैं उनका स्टाइलिस लोग देखने वाला होता है ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिला जब यूलिया को एरपोर्ट पर कूल एंड कमफर्टेवल कपड़ों में स्पॉर्ट किया गया इस दौरान यूलिया ने ब्लैक जॉकर को अपनी टाइपोग्राफिटी विद हापसरग के साथ टीम अप किया था बात करें यूलिया के ओवरॉल लूप की तो उन्होंने इस ड्रेस को डिफरेंट इंगल देने के लिए बेसबॉल कैप को खूले बालों के साथ कैरी किया था वहीं अपने पैरों को आराम देते हुए उन्होंने वाइट स्पोर्ट सूच पहना था